तो हलो फ्रेंड्स असलाम आलेकूँ वेलकम बाग त्यूवर यूटूब चैनल तो आपको यह मिकप है फस्ट पार आपने वीडियो का जहें वो मेरे चैनल गेर आपर देखा कि मैंने किस तरह से अपनी आई बेस में किया है इप्रो में की है तो यह आपने कॉंस के वाज गए हैं अपने वीडियो के सेकंड पार्ट में और ये सेकंड और फाइनल पार्ट है तो इसमें पूरा टूटोरियल जो है वो कम्प्लीट हो जाएगा एंड तक कि हमने किस तरह से ये सॉफ्ट ब्राइडल मेकप लूग जा है वो डेर्डीम प्रोजेक्ट हमने किस तरह से कम्प्लीट किया है ये आपको जबूर पसंद आएगा आई होप कि आपने फास पार्ट दिखा होगा और अगर अगर आप नहीं देखा तो आप चैनल पर जाके मेरे देख सकते हैं व जो मैंने यूज करी है इसके इंदे तो वही मैं आपको आईशेड़ पैलेट इसमें दिखा दे जूँ कि मैंने इसमें से कौन से शेड लिये हैं और वो कौन सी वाली पैलेट है तो चले आईए आप वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आगे का आप टूटोरियल वाच करत हैं यह है वो न्यूट की आईशेड़ पैलेट ठीक है यह थोड़ी से एक्सपेंसिव है और इसके इंदे जो शेड है मैं आप वो दिखाये थे मैं दुबारा साब को रिमाइन करा दूँ कि इसमें मैंने यह तो जह है वो लाइट जो परपल शेड से यह लिये है एक थोड अपने लिया है ठीक है इसको मैंने थोड़ा सा माइनर कांटिटी में अपलाई किया है अपने आईबॉल एरिया पर बहुत ही सॉफ्ट मेकप क्रियेट करना है नूर शेड भी दे रहा है आपको ठीक है इसी तरह से सेम प्रोसेस हमने सेकेंड आईपर पे अपलाई करना है कि हल्प से जब यह हम थोड़ा सा यह वह एप्लिकेशन दे देंगे अपने शेड की इस तरह से उसके बाद जहे हमने अपना सेकंड शेड है वह लेना है अच्छा वह आपको दिखा दूँ कि मैं जहूँ वह उसको ब्रेश से अपलाई नहीं करूंगी अपनी फिंगर से ल सेकंड आइपर यह देखें थोड़ा सा टैप करके लगाए ठीक है उसके बाद यही प्रॉससर अपनी सेकंड आइपर भी करना है यह भी अपलाई कर लेंगे तो उसके बाद हमने ब्लेंड करने वाला जो ब्रश होता है ब्लेंडिंग ब्रश आईशेडों का वह लेना है औ कि हमारा शेड जाए वालक से जाए कोई प्रॉपर नदर ना है यह देखें वीडियो पाकर पहरी दफ़ाए हैं तो पूरा वाच करें और चैनल पर पहरी दफ़ाए हैं फर्स टाइम तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को सपोर्ट करें मैं बहुत अच्छ और रहनुन लेका अपनी बॉंटल लाइन को ब्लेंड किया है जूर्ट अब थोड़ा समय जए वह डार्क अला शेड लिया है इसको बाल मी लोओर से ब्लेंड किया है लो दोनों को इस 따रा से से प्लेंड कर देंगे अगर थोड़ा से आपके शेड डेंगे वो बोल्ड भी ह बाद beauty blender से tap करना है अब आप देखने के मेरी skin के अपर कितने अच्छे से यह softly blend हो रहा है यह देखें जबकि मैंने थोड़ा से अपनी skin के according dark tone complexion के according थोड़ा से dark tone में लिया था यह देखें कितनी सफाई से blend होगा है उसके बाद compact powder लेना है उसको अपनी base को lock कर लेना है lock करने के बाद आजाएंगे 5 in 1 blush palette पर तो यह जिसमें से pink फले शेयर है इनी को मैं बस mix करके उसके बाद मैं dust off करूंगी dust off के बाद जो है अपनी smile face देनी है और यह अपना goal goal cheek area है इसके अपर हमने इस तरह से इसको tap करके apply करना है अच्छा first में मैंने थोड़ा सा dust off किया है ताकि एक दम से ज्यादा न लग जया है उसके बाद आपको उसने थोड़ा सा brush में कहते हैं जहें वह straight line में apply करना है यह देखें आई शोय बलश बेजब भी apply करें कभी नीचे की तरफ blend नहीं करें हमेशे उपर की तरफ blend किया करें above side पर यह देखें देखें अच्छी तरह से चेक कर लें आपके अपने apply करते वह के दोनों cheeks के उपर proper apply हुए है थोड़ बस आज जो है वह नोस पर भी apply करूंगी अच्छा लगता है नोस पर भी इसमें आपको contour की भी जरूरत नहीं है नीड नहीं है देन हम आजेंगे highlighter पर highlighter लिया है इसको थोड़ा सा में dust off किया है उसके बाद हमने brow bone पैसे apply करना है अच्छा ज्यादा minor quantity में लिया है मैंने ज् अच्छा था क्योंकि nude makeup look थोड़ा सा है वह look दे रहा है तो इसलिए हमने इसी तरह सा इसको apply करना है उसके बाद जह हो cheek ball पर भी थोड़ा सा जह हो dust off करके इस तरह से apply कर लिया है ताकि आपके जह हो shine करने लगे उसके बाद eyelashes apply करेंगे then हमने लेना है यह pencil ली है अपने lips को create करने के लिए तो अब आदेंगे उपने lips पर तो lips के ओपर जो है यह थोड़ा सा red जो है वह pencil में जो है वह थोड़ा color shade है ठीक है और इससे हम अपनी lips की outline को make करेंगे यह देखें जास हमने outline make करनी है make करने के बाद हमने एक shimmer वाला gloss देना है जो transparent होता है वह transparent gloss जो है वह apply करन है हमने अंदर अपने lips के filling में जो है कोई भी shade नहीं देना है यह देखें यह shimmer जो है transparent gloss है यह देखें कि apply करने के बाद lips कि इतने shine करने लगें इसमें हमें कोई भी color जो है apply करने की ज़रुवत नहीं है अगर आपकी मर्जी कोई और color आप चाहें तो apply कर सकते हैं यह लगाने हो गया है make up done और I hope कि आपने वीडियो जो है वो पूरा watch किया होगा और अगर first part आपने मेरी वीडियो का watch नहीं किया तो आप मेरे चैनल पर जाएं वहाँ आपको इस वीडियो का जो है वो first part मिल जाएगा महाँ पे इसी make up का जो है इसी tutorial का thumbnail मौजूद होगा तो आप आप देख सकते हैं ताकि आपको यह वाला part और जापस पाड़ है असानी से पूरा make up समझ में आ सके पूरा tutorial सफाई से neatly product के साथ मैंने दिखा कर जो है affordable products है इसके साथ मैंने upload किया है just one eyeshadow palette है जो काफी अच्छी जो है वो brand की है और उसकी pigmentation उसके shares है वो काफी अच्छे हैं आई ह अगर new है तो मेरे चैनल को subscribe करें अपने friends से share करें और वीडियो को जरूर लाइक करें इसी तरह की अच्छे अच्छे वीडियो जे मैं अपने चैनल पर upload करती रहती हूं इंशालों जहाब next video जाएगी वो भी बहुत ही अच्छे tutorial पर बहुत ही अच्छे topic पर आएगी और आ आपको पसंद आएगी चाहें तो आप मुझे Instagram पर follow कर सकते हैं मेरे इसी channel के about में जाके आपको सारे social links मिल जाएंगे तो जब तक next video नहीं आजाती तब तक के लिए सब लोग अपना खयाल लखें और वीडियो को हमेशा पूरा watch किया करें like जरूर किया करें so तब तक के लि करें